कि यह मुर्गी फारम है किस कहा पर यह मुर्गी फारम को कितने दिसे देख रहे हैं इसे अब है आपको बेट प्रो के बारे मताता हूं जो यहां के मालिक साहब इस चीज को यूज करा रहे हैं और क्या-क्या फायदा हुआ यह आपको अच्छी तरह बताएंगे इसर जो आपके हाथ में है यह क्या है इसे दिखाएंगे साफ इस बेट प्रो इसे आपको लेने से क्या-क्या फायदा हुए है इससे बहुत फायदा हुआ हुआ कोई एंटिवाटिक दवाई नहीं चला है हमने और कोई व्यक्सिन नहीं किया लगातार इसी को चला रहे हैं सुरू में एक ग्राम एक लेटर पान इसमें आपको बचत कितना आप तक हो गया है आपके हिसाब से जो आप बारत तेरह जार की दवाई लगी जो नहीं लगी और सीधी बारत तेरह जार का तो सीधा ही बचता दो अच्छा एक स्यम्डी जी और इसके बैक्सीन के जगा पर छिड़काव के लिए उन्हें लिए अच्छा स्यम्डी से क्या फाइदा हुगा आपको अच्छा तो उसे हर मुर्गी फादा मौले को हर दस दिन में इस्प्रे करने से उनको फाइदा मिलेगा फंगस नहीं आएगा और बाकि इस बेट पर वोके बारे में क्या कहना चाहते हैं अच्छी दवाई है हमारे लिए आपके कब किस डेट को आये थे आज कितना डेट हो चुका है यहां से आपके बच्चे आये थे और यह 25 साथ 25 दिन हो गया है टो पिपश्चीश दिन में गुरोध के हिसाब से कैसा है बहुत बढ़ी है उसके देने का तरीका एक बार पड़ी है तो इसको देने का सबसे अच्छा तरीका क्या है तो सब्सक्राइब पहले घोल दिया जाए या घंटा पहले घंडे पानी में रखा जाए या आजा ओसा गूल जाते ना गूल ले अगर तुर ना ए क्या लिए जब बिदा तो यह दो इसना में और गही दर्ट शाकते हैं और जो नॉले में यूज़स सकते हैं अधिक आफ को लिए आपको जब कम्प्लीट होगा तव हमको बताएंगे थैंक यू